तो दोस्तों फाइनली वो वीडियो आ चुका है जिसका आपको बहुत टाइम से इंतज़ार था। तो आप लोगों के इतने सारे कमेंट्स आए कि मुझे इसका सॉल्यूशन फाइंड करना ज़रूरी हो गया था और मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिला आपके प्यार और सपोर्ट की वजह से। So thanks to all of you guys. तो इससे पहले भी मैंने वीडियोस बनाए थे अनेबल टू प्रीव्यू प्रॉब्लम के बारे में, जिसमें होता ये था कि उसमें परमानेंट सॉल्यूशन नहीं था। वो जो मैंने मेथड बताया था वो दूसरा मेथड था जिससे सभी की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई। कुछ लोग जो है अलग-अलग तरह से Shorts बनाते हैं तो उनकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई थी। उसमें होता क्या था उसमें कि अगर हमें कोई भी एक पर्टिकुलर वीडियो है और उस पर हमने शॉर्ट पर सॉन्ग लगाया तो वो तो लग रहा था, लेकिन कुछ लोग जो है कॉपी को डब करते हैं, मतलब किसी सॉन्ग को डब करना चाहते हैं या फिर लिप सिंक वीडियोस बनाते हैं, राइट। तो उनके लिए ये काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम थी। तो फाइनली इस वीडियो में सबका सॉल्यूशन मिलने वाला है, सबको सबकी प्रॉब्लम सॉल्व होने वाली है। तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दो। अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है तो फिर आपको जो है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक करना है और इस वीडियो को शेयर भी करना है अपने उन फ्रेंड्स के साथ जो आप ही के तरह यूट्यूब चैनल चलाते हैं, Shorts क्रिएटर हैं और इस प्रॉब्लम से बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो इसको ज़रूर शेयर करना। चलिए चलते हैं, अब मैं आपको बताता हूँ अपने फ़ोन की स्क्रीन पर ले जाकर आपको लाइव दिखाऊंगा। तो आपके सामने एक शॉर्ट वीडियो अपलोड करके दिखाऊंगा अपने यूट्यूब चैनल पर कि ये ट्रिक जो है वो वर्क करती है या फिर नहीं करती है। तो ट्रिक जो है वो ऑब्वियसली वर्क करेगी इस वीडियो को अगर आपने लास्ट तक देखा तब, ठीक है। एक एक स्टेप देखना है वीडियो का और समझ नहीं आता तो उसको दोबारा प्ले करके देखना है, लेकिन वीडियो को ध्यान से देखना है तभी कुछ समझ आएगा। ओके, तो चलिए चलते हैं फ़ोन की स्क्रीन पर। So let's move on.
तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से आपको वीडियो अपलोड करना है, राइट। ये फ़ोन का स्क्रीन आपको शो हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे हमें शॉर्ट अपलोड करना होता है तो सबसे पहले हमें यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन करना है इस तरह से, ठीक है। मैंने ओपन कर लिया है, तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। अब सिंपली हमें अगर शॉर्ट अपलोड करना होता है तो हम प्लस वाले आइकन पर क्लिक करते हैं, ठीक है, और create a short upload a video, ठीक है। इस तरह से हम कर देते हैं। शॉर्ट यहाँ से भी अपलोड हो जाता है और यहाँ से भी हो जाता है। लेकिन हमारे एक व्यूअर ने कमेंट किया था कि हमें जो है शॉर्ट यहाँ से अपलोड करके दिखाना चाहिए वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो जब आप बनाओ तो यहाँ से दिखाना। तो मैं आपको बता दूं कि शॉर्ट जो है वो यहाँ से कुछ लोग ज़्यादातर यहाँ से अपलोड करते हैं क्योंकि उनको रिकॉर्ड करना होता है, ठीक है। लेकिन अब ये जो मैं आपको बता रहा हूँ सॉल्यूशन, इसमें आप चाहें कहीं से भी शॉर्ट अपलोड कर दें, कोई दिक्कत नहीं आएगी, चाहे आप अपलोड अ वीडियो से करें या फिर क्रिएट अ शॉर्ट से करें, ठीक है। तो इस बात का कोई इशू नहीं है कि जो अपलोड अ वीडियो पर करने से नहीं होगा या फिर क्रिएट अ शॉर्ट पर करने से नहीं होगा, ये प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो मैं करता हूँ यहाँ से क्रिएट अ शॉर्ट पर करता हूँ क्योंकि यहाँ से मोस्टली पीपल्स करते हैं, ठीक है। तो चलिए मैंने इस पर क्लिक कर दिया।
तो मैंने क्लिक कर दिया है और आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर कैमरा ओपन हो चुका है। अब जब कैमरा ओपन हो जाता है तो यहाँ पर कुछ लोग क्या करते हैं, वो यहीं से रिकॉर्ड करते हैं शॉर्ट को। तो उनके लिए मैं बता दूं कि वो पहले यहाँ से अगर साउंड ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से साउंड ऐड कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है।
साउंड ऐड आप करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे आपको सॉन्ग मिल जाएंगे, ठीक है। तो मैं एग्जांपल के लिए एक सॉन्ग यहाँ से अटैच कर लेता हूँ। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ये सॉन्ग प्ले हो रहा है लेकिन आपको सुनाई नहीं देगा अभी। तो यहाँ पर मैंने ये अटैच कर लिया है, ऊपर आप देख सकते हैं सॉन्ग लग चुका है। अब मैं यहाँ पर इसको रिकॉर्ड कर ले रहा हूँ। सॉन्ग अब भी बज रहा है, ये रिकॉर्ड हो रहा है फिर भी बज रहा है जैसे कि पहले बजता था, राइट। अब ये मैंने यहाँ से कर दिया है फाइनल, ठीक है। अब ये हमारा शॉर्ट जो है वो रिकॉर्ड हो चुका है। अब मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ कि ये प्ले हो रहा है या फिर नहीं।
नेक्स्ट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आप कर देंगे तो यहाँ पर जो है आपकी वीडियो क्लिप दिखाई देगी और ये आप देख सकते हैं सॉन्ग प्ले भी हो रहा है। आप चाहें तो इसको एडजस्ट कर सकते हैं यहाँ से, और अब भी सॉन्ग प्ले हो रहा है एडजस्ट करने पे भी। देखा गाइस आपने, मैजिक हो रहा है ये बिल्कुल इस तरह से। अब मैं यहाँ पर इसको कर देता हूँ डन, ठीक है। डन करने के बाद मैं कर देता हूँ नेक्स्ट। अब मैंने कर दिया है नेक्स्ट और ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ऐड डिटेल्स, आप डिटेल्स डालिए और अपने Shorts को पब्लिक करिए, ठीक है, और अपना चैनल ग्रो करिए। लेकिन अब कुछ लोग बोलेंगे कि इस तरह से हमें करना नहीं है, ठीक है, इस तरह से हमें नहीं करना है, हमें जो है Shorts के लिए पहले ही लगा लेनी है, ठीक है।
तो चलिए मैं उनके लिए भी बता देता हूँ। और ये जो हमारा है इसको मैं कट कर देता हूँ, यहाँ से डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। जो हमारा अभी सॉन्ग लगा हुआ था उसको मैंने डिलीट कर दिया,
डिलीट करता हूँ, ठीक है। अब मैं फिर से इसको अपलोड करने की कोशिश करता हूँ।
तो मैं क्रिएट अ शॉर्ट पर मैं क्लिक कर देता हूँ और यहाँ से अपना ओल्डेस्ट वीडियो क्लिप ले लेता हूँ, मतलब यहाँ से वीडियो ले लेता हूँ जो मुझे शॉर्ट में डालनी है। तो मैं पहले वाली वीडियो ले रहा हूँ जो मैंने नेक्स्ट प्रीवियस वीडियो में डाला था, क्योंकि कुछ लोग ये कहेंगे कि ये वीडियो क्लिप चेंज है, तो वही वीडियो क्लिप है जहाँ पर Unable to Preview की प्रॉब्लम शो हो रही थी, राइट। तो ये वही है, आप देख सकते हैं ट्वेल्व सेकेंड्स का वीडियो है,
ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इस वीडियो को ले लिया है और जो हमारा वीडियो है वो यहाँ तक तो Preview हो रहा है, जो कि सबके साथ होता ही है। अब मैं डन कर देता हूँ इसको और ये प्रोसेसिंग का टाइम ले रहा है, ठीक है, प्रोसेस हो रहा है जब तक मैं यहाँ पर इसको वेट करता हूँ। मैं एक बार फिर कह रहा हूँ, वीडियो को जो है एकदम लास्ट तक देखना, कोई भी स्टेप स्किप मत करना।
तो आप देख सकते हैं वीडियो प्रोसेस हो चुका है और फिर से हमारा कैमरा ओपन है और वीडियो जो है वो लग चुका है शॉर्ट में। अब यहाँ पर क्या करते हैं आप, आप चाहें तो इसकी ड्यूरेशन बढ़ा सकते हैं, फिफ्टीन सेकेंड से सिक्सटी सेकेंड्स भी कर सकते हैं।
मैं यहाँ पर कर देता हूँ क्लिक और अभी आप देख सकते हैं कोई भी इसमें सॉन्ग नहीं लगा हुआ है। मैं इसकी ओरिजिनल आपको साउंड सुना देता हूँ।
एक तो फ्री अकाउंट होता है और एक सब्सक्रिप्शन बेस्ड या फिर प्रीमियम अकाउंट।
तो इस तरह से आपने देखा यहाँ पर जो है वो ओरिजिनल वीडियो की साउंड है, अभी कोई सॉन्ग लगा हुआ नहीं है। तो चलिए अब मैं आपको सॉन्ग लगा कर दिखाता हूँ। तो साउंड पर मैं क्लिक करता हूँ, साउंड पर मैंने क्लिक कर दिया और यहाँ पर काफ़ी सारे साउंड्स हैं, ठीक है, जो भी आप चाहें लगा सकते हैं। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं आप, मैं ये सॉन्ग लगा रहा हूँ, ठीक है। तो इसको लगाने के लिए मैं इस पर क्लिक करूँगा और मैंने इस पर क्लिक कर दिया, ये सॉन्ग प्ले हो रहा है और अभी मैंने आपके सामने वॉल्यूम डाउन किया था इसलिए आपको सुनाई नहीं दे रहा होगा, ठीक है। चलिए मैं यहाँ पर इसको नेक्स्ट कर देता हूँ और ये सॉन्ग जो है लग चुका है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये सॉन्ग प्ले हो रहा है, बज रहा है या फिर नहीं।
यार मेरे तो
तो जैसे कि आपने देखा अभी ये जो सॉन्ग है वो लग चुका है और यहाँ पर कोई भी पहले वाली प्रॉब्लम नहीं है, unable to preview the video या फिर इस तरह से कुछ भी नहीं आ रहा है, ठीक है। अब आप चाहें तो इसको एडजस्ट कर सकते हैं साउंड को, जैसे कि यहाँ से मैं एडजस्ट करता हूँ, यहाँ से एडजस्ट पर क्लिक करके, तो अभी भी सॉन्ग प्ले हो रहा है, ऐसी बात नहीं है क्योंकि मैंने यहाँ पर साउंड जो है वो म्यूट कर दिया है बिल्कुल। तो इस तरह से आप ये देख सकते हैं, कहीं से भी आप इसको लगा सकते हैं। मैं एक बार और तुम्हें प्ले करके दिखा देता हूँ, ठीक है। बहुत ही अच्छा तरीका है, ये ट्रिक है। अब यहाँ पर मैं इसको लगा देता हूँ। अभी आपने देखा कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई हमें। अब हमें क्या करना है, नेक्स्ट कर देना है इसको, ठीक है। नेक्स्ट हमने कर दिया है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर कैप्शन डालना है, अपने शॉर्ट का टाइटल डालना है और इसको अनलिस्टेड रखना है, ठीक है। अनलिस्टेड ही रखना है, आपको डायरेक्टली पब्लिक नहीं करना है। ये बिल्कुल भी अच्छा तरीका नहीं होता है कि किसी वीडियो को डायरेक्टली पब्लिक कर दो, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर अनलिस्टेड रखना है फर्स्ट ऑफ ऑल, then उसके बाद ही पब्लिक करना होता है। तो चलिए इतना तो आप कर ही लेंगे। उसके बाद हमें यहाँ से इसमें मैं टाइटल दे देता हूँ। यहाँ पर अपना नेम एंटर कर दिया है टाइटल में और मैं इसको अपलोड करके दिखाऊंगा आपको, क्योंकि काफ़ी लोग बोलेंगे कि हमारा अपलोड नहीं हो रहा है सॉन्ग या फिर कोई दिक्कत है, ठीक है। तो मैं आपको अपलोड करके भी दिखा रहा हूँ। तो अपलोड शॉर्ट पर मैं क्लिक कर दूंगा और ये हमारा जो शॉर्ट है वो आप देखेंगे तो नोटिफिकेशन बार में दिख जाएगा, ठीक है। यहाँ से अब ये अपलोड होना स्टार्ट हो चुका है, अपलोडिंग वन वीडियो। वीडियो हमारा प्रिपेयर हो चुका है और आप ये देख सकते हैं ये अपलोड हो रहा है, टू एम बी अपलोड हो चुका है, थ्री एम बी, इस तरह से ये अपलोड हो जाएगा। जो वीडियो है वो अपलोड हो चुका है। अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि ये वीडियो कैसा दिखता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लाइब्रेरी पर क्लिक करता हूँ और लाइब्रेरी पर क्लिक करने के बाद अपलोडिंग योर वीडियोस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर रेडी टू वॉच आप देख सकते हैं, रेडी टू वॉच लिख कर आ रहा है, ठीक है। मैं इस पर कर देता हूँ नहीं, ठीक है। तो इस तरह से ये आपने देखा कि सॉन्ग लग चुका है, कोई भी दिक्कत हमें नहीं आई है। अभी सॉन्ग अनलिस्टेड है इसलिए सिर्फ मैं ही इसको देख सकता हूँ, मैंने पब्लिक नहीं किया, ये सिर्फ आपको बताने के लिए था। चलिए इसको मैं बैक कर देता हूँ और बैक मैंने कर दिया है। अब बात करते हैं कि ये जो मैजिक है, मतलब ये Unable to Preview की जो प्रॉब्लम है वो कैसे सॉल्व हुई, ठीक है, हमें कैसे करनी है इस तरह से, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। अब मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो मैं सबसे पहले आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और मैं क्लिक करता हूँ सेटिंग्स में, हमें सेटिंग्स में क्लिक करना होता है। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो एक्सेसिबिलिटी के नीचे आता है अबाउट, ठीक है। अबाउट में आपको हेल्प मिलेगी, सेंड फीडबैक मिलेगा, उससे कोई कुछ नहीं लेना आपको, सिर्फ ऐप वर्जन में आना है। आप ध्यान से देखेंगे तो seventeen point thirty one point thirty six app version है मेरे पास, ठीक है। ये इस तरह से यूट्यूब है। अब चलिए मैं इसको कट कर देता हूँ। अब मैं आपको प्ले स्टोर पर लेकर चलता हूँ। प्ले स्टोर पर जाने के बाद में क्या मिलता है हमें, तो मैं यहाँ पर वाई टी लिख देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ, यहाँ पर आप देखेंगे तो अनइंस्टॉल एंड अपडेट, अभी मेरे पास एक अपडेट है इसको अपडेट करने के लिए, ठीक है। अपडेट यूट्यूब का लेटेस्ट वर्जन मेरे पास नहीं है, इसलिए ये मुझे अपडेट दिखा रहा है। आपको भी ऐसे ही दिखाएगा और आपको दिखाया होगा तो आपने इसको अपडेट कर भी लिया होगा शायद। तो आपको क्या करना है, अनइंस्टॉल वाले बटन पर क्लिक करना है, ठीक है। अनइंस्टॉल वाले बटन पर जब आप एक बार क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर आपका जो यूट्यूब है वो अनइंस्टॉल नहीं होगा। अगर अगर अनइंस्टॉल हो जाता है तब भी कोई बात नहीं है, क्योंकि यूट्यूब जो है वो इनबिल्ट दिया जाता है फ़ोन में, इसलिए वो अनइंस्टॉल होता नहीं है, ठीक है। वो मोस्टली जो है वो इनबिल्ट आता है, इसलिए अनइंस्टॉल पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अपडेट का ऑप्शन आएगा, अपडेट का ऑप्शन आएगा और फिर आप जो है इसको ओपन करने का ट्राई करेंगे, यहाँ से, यहाँ से इसको ओपन करेंगे तो आपका यूट्यूब ओपन नहीं होगा। अगर आपने ऐसा किया है जैसे मैंने बताया है कि इसको अनइंस्टॉल करा है तो फिर आपका जो यूट्यूब है वो ओपन नहीं होगा। तो फिर आपको क्या करना है, उसको आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर आना है, ठीक है। टेलीग्राम चैनल पर आना है और टेलीग्राम चैनल से ये जो मैं यूट्यूब चला रहा हूँ यही यूट्यूब आपको डाउनलोड कर लेना है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आपको टेलीग्राम चैनल पर आना है। टेलीग्राम चैनल पर कैसे आना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर हमारा टेलीग्राम है हमारा, और यहाँ पर आपको सर्च बॉक्स में आकर और यहाँ पर टाइप करना है influencer Waseem, ठीक है। influencer Waseem जब टाइप करेंगे तो आपको यहाँ पर एक हमारा ऑफिशियल चैनल दिखेगा और यहाँ पर एक ग्रुप दिखेगा, ठीक है। तो आपको चैनल में जाना है या फिर आप ग्रुप में भी जा सकते हैं, अदरवाइज़ आप चैनल में जाइए, क्योंकि चैनल में जाने के बाद आपको यहाँ पर और भी सारी पोस्ट मिलेंगी। सर्च करना है एक बार, और सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है अनेबल टू प्रीव्यू, जो आपकी प्रॉब्लम है वही आपको यहाँ पर टाइप करनी है, ठीक है। अनेबल टू प्रीव्यू इस तरह से, और एक बार कर देना है सर्च। इससे होगा क्या, जो ये मैंने अभी पोस्ट डाली है टेलीग्राम पर ये आपको शो हो जाएगी, ठीक है। क्योंकि हो सकता है ये वीडियो आप काफ़ी टाइम के बाद देखो तो यहाँ पर और भी सारी पोस्ट आ जाएँ जिससे आप लोगों को दिक्कत हो इसे ढूंढने में, इसलिए मैंने आपको बता दिया है। और यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यूट्यूब मिलेगा, यूट्यूब आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। और फिर उसके बाद ऐसा करने से पहले आपको अपने प्ले स्टोर में जाकर इसको अनइंस्टॉल जरूर कर देना है। इंस्टॉल करने के बाद ही ये सब करना है, अदरवाइज़ आपका जो यूट्यूब एप्लीकेशन है वो इंस्टॉल होगा ही नहीं, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। I hope आपको सब कुछ समझ आया होगा। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें।
तो दोस्तों ये वीडियो परमानेंट सॉल्यूशन का है और इस वीडियो में मैंने पूरी पूरी कोशिश करी है कि आप लोगों की ये जो प्रॉब्लम है unable to preview the video ये जो है सॉल्व हो जाए। I hope ये प्रॉब्लम जो है 99.9% सॉल्व ज़रूर हुई होगी। आप जो है ट्राई करके देखेंगे तब, लेकिन वीडियो को भी मत छोड़ना, क्योंकि काफ़ी लोग क्या करते हैं, कुछ इतना करने के बाद में भी नेगेटिव कमेंट्स करते हैं वीडियो में, राइट। नेगेटिव कमेंट्स आते हैं, लेकिन वो मेरा इशू नहीं है, क्योंकि आप लोगों के प्यार और सपोर्ट के आगे नेगेटिव कमेंट्स करने वालों को जगह ही नहीं मिलती है, वो लोग टिकते ही नहीं है। So thanks to all of you guys. इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। Thanks for watching this video.